नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam के तहत किस प्रकार हम लोग किसी भी बाद में किसी भी केस में हो रहे भ्रष्टाचार का खुलासा कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा उपयोगी लगे तो इसे अवश्य शेयर करें। तो चलिए हम लोग जानेंगे किसी भी वाद के डायरी या पर्यवेक्षण टिप्पणी में हो रहे भ्रष्टाचार का खुलासा हम लोग किस प्रकार कर सकते हैं। तो देखेंगे, मैंने एक पुलिस अधीक्षक कार्यालय नवगछिया में एक RTI लगाया था, एक वाद से संबंधित, एक कांड संख्या दो सौ संतानवे बीस से संबंधित है। इस पर जब मैंने सात बिंदुओं पर RTI लगाया था, यह लो आप लोग देख रहे हैं, यह मांग किया गया हमारा सात बिंदु पर था, जिस पर मैं आज केवल दो बिंदु पर ही चर्चा करूंगा। शेष बिंदु पर कल आप लोगों को इसके बारे में बताऊंगा। आज मैं इस कांड के दो सौ संतानवे बटा बीस बिहपुर भवानीपुर कांड संख्या से संबंधित पर्यवेक्षण टिप्पणी में की गई गड़बड़ी भ्रष्टाचार के कारण किया गया, जिसका साक्ष्य मुझे RTI के माध्यम से मिला है। आप लोग भी इसे अवश्य देखें। पाँच में देखें क्या है, पर्यवेक्षण टिप्पणी की छाया प्रति, पर्यवेक्षण टिप्पणी की छाया प्रति संलग्न है। छः, कितने अपराधी को गिरफ्तार किया गया, तो अनुसंधान एवं पर्यवेक्षण से कांड को असत्य कोटि का पाया गया। तो इसमें मेरे द्वारा RTI लगाए जाने के कारण हमारे कांड को जानबूझकर भ्रष्टाचार के कारण ये लोग असत्य कोटि का ठहराए हैं, जिसका साक्ष्य मेरे पास है। आप लोग देखें ये लोग किस प्रकार भ्रष्टाचार किए थे। यह है पर्यवेक्षण टिप्पणी अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कार्यालय नवगछिया का। आप लोग दिनांक पर खास ध्यान रखेंगे, मैंने इसे इसलिए डार्क कर दिया है। यह है पर्यवेक्षण टिप्पणी चार एक दो हज़ार एक इक्कीस का, कांड संख्या दो सौ संतानवे बीस है। इसमें ध्यान देंगे कि तिथि एवं समय ख में ध्यान दें, प्राथमिक की तिथि है पाँच आठ दो हज़ार बीस, समय तेरह बज के दस मिनट, माना एक बज के दस मिनट दोपहर में। ध्यान रखेंगे पाँच आठ दो हज़ार बीस, पाँच अगस्त दो हज़ार बीस को ये लिख रहे हैं कि एफआईआर किया गया, प्राथमिकी दर्ज की गई डेढ़ एक बज के दस मिनट दोपहर में। इसी के नीचे लिखा गया है गांव में अनुसंधानकर्ता का घटना स्थल पर आगमन दिनांक पच्चीस पाँच दो हज़ार बीस। अब ध्यान देंगे, जबकि प्राथमिकता पाँच आठ बीस को की गई, लेकिन अनुसंधानकर्ता का घटना स्थल पर आगमन पच्चीस पाँच दो हज़ार बीस को ही हो गया है। कहने का तात्पर्य है एफआईआर दर्ज होने के पहले ही हमारे बिहार पुलिस के तेज तराज अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, थाने अध्यक्ष और आईओ जो भी हो अनुसंधान करने के लिए पच्चीस पाँच दो हज़ार बीस को ही पहुंच गए हैं। आगे लिखते हैं पर्यवेक्षण की तिथि छः दस दो हज़ार बीस एवं अन्य तिथियों को। यह यदि पर्यवेक्षण छः दस दो हज़ार बीस को ही कर दिया गया था तो फिर इतना दिन विलंब क्यों किया गया? देखिए फाइनल यह चार एक दो हज़ार इक्कीस को किया गया, जबकि ये लिखते हैं कि छः दस दो हज़ार बीस को ही पर्यवेक्षण की गई थी। तो मेरा कहने का तात्पर्य है यह तीन माह बाद यह पर्यवेक्षण टिप्पणी की प्रति बनाई गई, यह जानबूझकर बनाई गई थी। इन लोगों के द्वारा मुझसे कुछ रुपये पैसे की मांग किया गया था बात को ट्रू करने के लिए, केस को ट्रू करने के लिए। मैंने चूँकि RTI लगाया था, इसलिए ये पुलिस पदाधिकारी सभी मिलकर ये घोटाला किए हैं, ये भ्रष्टाचार किए हैं। पद का भी नाम देख लें, दिलीप कुमार अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी नवगछिया। इसमें लिखते हैं, मैं इस कांड का पर्यवेक्षण उपरोक्त तिथि को अनुसंधान करता एवं ओपी अध्यक्ष के समक्ष घटनास्थल पर किया। कहने का तात्पर्य है, एक अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी दिलीप कुमार थे, पर्यवेक्षण पदाधिकारी ये दोनों में से कोई होंगे, यहाँ दो पदाधिकारी का नाम है और थाना अध्यक्ष अलग थे। ये तीनों मिलके ये पर्यवेक्षण किए हैं, इसके बावजूद ये धांधली की गई है भ्रष्टाचार के कारण। इस प्रकार मेरे द्वारा दर्ज कांड को असत्य कोटि का ठहराकर ये लोग मेरे ही खिलाफ, इसमें लास्ट में आप लोगों को दिखा रहा हूँ, इस प्रकार यह कांड बिल्कुल ही औसत कोटि का होना प्रतीत होता है। फिर लिख देते हैं, धारा एक सौ बिरासी दो सौ ग्यारह के अंतर्गत अभियोजन चलाने हेतु विधिवत प्रस्ताव समर्पित करेंगे। ये लोग सभी मिलके मेरे ही खिलाफ धारा एक सौ बिरासी दो सौ ग्यारह चलाने का तैयारी कर रहे हैं। अब आप लोग बता सकते हैं कि इसमें किस प्रकार की धांधली की गई है और किस प्रकार आवेदक को, जनता को परेशान किया जाता है। जय हिंद।